मूल जो सूत्र होता है, किसी भी चीज़ का सूत्रधार होता है, वो कहानी होती है। गलत लगा ऑडियंस को तो ऑडियंस ज़रूर बताएगी हमको। मैं एन एस डी ग्रेजुएट हूँ, मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है। मेरे सब्सक्राइबर नहीं है, मेरे फॉलोवर नहीं है इंस्टाग्राम पे भी और वैसे भी। एडवेट की कास्टिंग के लिए बोला जाता है कि सर वो अपना इंस्टाग्राम हैंडल भेज दीजिए, फॉलोवर्स देख के ही आप कास्टिंग कर रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है। मैंने कहा क्या करेंगे आप? नहीं वो डायरेक्टर देखना चाह रहे हैं कितने फॉलोवर हैं। अरे भैया ऐसी थोड़ी कास्टिंग होती है। मेरी मेहनत जो मैंने दस साल बारह साल मैंने थिएटर को दिए हैं उसका क्या? साहब ने ये ब्रह्मास्त्र कहाँ छुपा रखा था? साहब मतलब हमारे प्रधानमंत्री जी।
Thank you so much sir for joining us and congratulations for the new show.
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
कैसे हो आप?
अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब कैसे हैं? आप कैसे हैं?
हम सब बहुत बढ़िया है। आपको देखकर बहुत अच्छा लगा कि आपके फेस से, आपकी बातों से एक पॉजिटिव वाइब आ रही है और I am sure show को लेकर भी लोगों को ये पॉजिटिव वाइब होगी कि भाई शो बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है।
हाँ बिल्कुल
प्लीज़ सर थोड़ा सा बताइए आपकी एक्साइटमेंट कितनी है शो को लेकर स्पेशल।
भाई, मैं तो बहुत उत्साहित हूँ, बहुत ज़्यादा, क्योंकि एक अलग सब्जेक्ट है जो मेरे ख़्याल से फिल्म और सीरीज़ वगैरह में तो आया है, दिखाया गया है, दर्शाया गया है, लेकिन धारावाहिक में आज तक इसको दिखाया नहीं गया है। आ, तो मैं तो बहुत उत्साहित हूँ और मुझे लगता है कि मुझसे ज़्यादा आप लोग उत्साहित होंगे ये देखने के लिए, क्योंकि एकदम अलग कहानी है। safal hogi teri aradhana, तो अपने आप में नाम ही बहुत बड़ा है, और जैसे कि safal hogi teri aradhana तो मतलब एक जर्नी दिखाई देती है, तो जर्नी है इस फिल्म में। बस इस जर्नी के साथ साथ आप भी हमारे साथ ऐसे ही मुस्कुराते हंसते हुए हमारे साथ चलिए। खुश हैं हम, आप भी खुश रहिए जी।
ओके, लेकिन मैं चाहता हूँ उस कहानी के बारे में बताइए थोड़ा सा, उस प्लॉट के बारे में बताइए, क्या एग्जैक्टली कहानी का प्लॉट है और क्या चीज़ें उस कहानी को स्पेशल बनाती है।
हम्म हम्म ठीक है, इसमें दो फैमिली हैं, एक तो पाटिल फैमिली है, एक जो दूसरी हमारे जो हीरो हैं करण साहब, उनकी फैमिली है। तो हमारी फैमिली में मैं हूँ, जीवन पाटिल मेरी वाइफ हैं, अबोली मेरी बेटी है, करिश्मा मेरी भतीजी है जो लीड कर रही हैं, गौरी उनका ओरिजिनल नाम है और इसमें हमारे सीरियल में आराधना नाम है। मेरे पिताजी हैं जगन्नाथ जी, तो मेरे पिताजी हैं। तो ये हमारी एक छोटी सी फैमिली है। हाँ, ये फैमिली चौल में रहती है, महाराष्ट्र के एक छोटे से इलाके में, मुंबई के छोटे से इलाके में रहती है, एक चौल में। तो हमारी कहानी की शुरुआत तो यहीं से होती है। फिर जो लड़की है उसका स्ट्रगल शुरू होता है जब लड़की यहाँ से चली जाती है और वो कानपुर पहुँचती है, वहाँ एक फैमिली से उसकी मुलाकात होती है और उस फैमिली के साथ वो रहती है। जो हमारा इस कहानी का, इस सीरियल का, इस धारावाहिक का मुद्दा है सरोगेसी, यानी कि किराए की कोख। तो वो कोख जो कि आसान सब्जेक्ट नहीं है और इस तरह का सब्जेक्ट कभी सीरियल में दिखाया नहीं गया है, तो हो सकता पचने में थोड़ा टाइम लगे, लेकिन पच जाएगा, क्योंकि एक सामाजिक मुद्दा है, वो दिखाने की कोशिश की गई है। और मेरे ख्याल से जैसे फिल्मों में लोगों ने प्यार किया था इस सब्जेक्ट को, तो यहाँ भी करेंगे, तो आगे बढ़ेंगे हम इस चीज़ को लेकर इंशाल्लाह।
इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, अगर जैसे भगवान के कॉन्सेप्ट्स होते हैं या किसी धार्मिक चीज़ों को दिखाया जाता है, एक डायरेक्टर पर, एक्टर्स पर एक सॉर्ट ऑफ एक एक्स्ट्रा क्या कहते हैं, कह सकते हैं कि जिम्मेदारी होती है कि भाई कुछ गलत नहीं होना चाहिए।
हम्म। हाँ। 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 हाँ।
एज एन एक्टर क्या आप वो फील कर रहे हैं कि यार कुछ भी गलत दिखाया या कुछ भी गलत अगर हमारे जो मुंह से निकल गया या किसी चीज़ के बारे में अनजाने में ऐसा होता है, क्योंकि आदि पुरुष भी जिन लोगों ने बनाई थी उन लोगों ने यही सोचकर बनाई थी कि लोगों को बहुत पसंद आएगी, बट इवेंचुअली नहीं आई।
हाँ। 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 जी जी जी। हाँ जी। हाँ, नहीं देखिए, मूल जो सूत्र होता है किसी भी चीज़ का सूत्रधार होता है, वो कहानी होती है। अब कहानी किस तरह से हमारे राइटर परोते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। उस हिसाब से फिर कहानी को डायरेक्ट किया जाता है डायरेक्टर के ज़रिए, फिर हम लोग उसको अभिनय करते हैं, हैं अभिनय करते हैं, उसके माध्यम से हम दिखाने की कोशिश करते हैं उस सब्जेक्ट को। तो मुझे लगता है कि वो हो जाएगा, ऐसा नहीं है कि कोई प्रॉब्लम आएगी। हाँ, अगर कभी कुछ गलत लगा ऑडियंस को तो ऑडियंस ज़रूर बताएगी हमको कि भाई ये गलत है, ये आपको नहीं दिखाना चाहिए ये। लेकिन अभी तक जितना एपिसोड हमने शूट किए हैं तो बड़ी बारीकी से और बहुत जहनीत के साथ वो लिखा गया है, पूरा एकदम ख्याल रखा गया है कि ऑडियंस को कहीं भी कुछ भी ऐसा ख़राब ना लगे। और हमारी जैसे जो राइटर हैं, इसकी जो कॉन्सेप्ट लिख रही हैं, उन्होंने बड़े खूबसूरती से पिरोया और हमारी उनके साथ मीटिंग भी हुई, उन्होंने एपिसोड सुनाए। तो मुझे लगता है कि इस तरह की कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं। अगर आएगी तो हम आपसे कहते हैं और क्षमा मांगते हैं कि अगर ऐसा कुछ भी होता है तो आप हमसे ज़रूर बोलिएगा और हम उसको सुधारेंगे, क्यों नहीं, हमारा फ़र्ज़ है, है नहीं? हाँ
तो सोशल मीडिया का जो ज़माना है, कहीं ना कहीं बहुत सारे एक्टर्स ऐसा मानते हैं कि यार ये थोड़ा सा ना हम लोगों के लिए कठिन हो गया कि कठिन एज इन कि अगर कोई भी चीज़ आप करते हो सोशल मीडिया पर, आप कोई चीज़ डाल देते हो या अनजाने में किसी के बारे में कुछ बोल देते हो तो वो ट्रोलिंग बहुत फटाफट होती है।
हाँ। जी जी जी। हाँ।
बहुत सारे लोग ना कुछ ना कुछ आपको बोलना शुरू कर देते हैं, बट आप कितना इग्नोर करेंगे उसे?
कुछ हाँ हाँ हाँ।
कमेंट सेक्शन आप खोल ही लेते हैं पढ़ने के लिए कि भाई लोग क्या बोल रहे हैं हमारे बारे में, करेक्ट?
क्या बोल रहे हैं? हाँ हाँ हाँ।
तो ये आपको लगता है कि एक्टरों के लिए थोड़ी सी थोड़ा सा मुश्किल दौर है ये एज सोशल मीडिया?
नहीं, मैं बताता हूँ, देखिए मैं एनएसडी ग्रेजुएट हूँ, मेरे लिए तो बहुत मुश्किल है। मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं, मेरे फॉलोवर नहीं हैं इंस्टाग्राम पे भी और वैसे भी। तो मुझे ना, मैं खुल के बोलूँगा, ऐसा कोई नहीं कि बोलने में मुझे कुछ हो जाएगा वो फांसी लगाता है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं खुल के बोलता हूँ। अभी मेरी फिल्म आई थी मनिहार, तो उसमें मैंने बहुत खुल के बोला था।
आ, मुझे तो प्रॉब्लम होती है सर। मैंने ऐसा देखा सर, कितने फॉलोवर हैं उसको देख के कास्टिंग हो रही है, तो मेरा एन एस डी करना ज़ाया हो गया सर, है नहीं, मेरा तो ज़ाया हो गया एन एस डी करना। मैंने क्यों किया एन एस डी भाई? तीन साल मैंने एन एस डी दिए, उससे पहले दो साल श्री राम किया, फिर रेपेट्री में रहा, तो मेरा ज़ाया हो गया। अगर फॉलोअर्स देख के ही आप कास्टिंग कर रहे हैं तो कोई मतलब नहीं है। इस पर कई बार बहुत से एक्टरों ने आवाज़ उठाई है, क्योंकि जब भी हमें जैसे किसी कास्टिंग एडवेट की कास्टिंग के लिए बोला जाता है कि सर वो अपना इंस्टाग्राम हैंडल भेज दीजिए, मैंने कहा क्या करेंगे आप? नहीं वो डायरेक्टर देखना चाह रहे हैं कितने फॉलोवर हैं। अरे भैया <laughs> ये क्या है, ऐसी थोड़ी कास्टिंग होती है। मेरी मेहनत जो मैंने दस साल बारह साल मैंने थिएटर को दिए हैं उसका क्या? तो परेशानी तो होती है। ए, एक तो ये मेरी अपनी पर्सनल हो गई, बहुत से एक्टरों की भी आवाज़ है।
करेक्ट।
अब आया है कि भैया एक ज़रा सी चीज़ वायरल हो जाती है, समझे, कहीं भी देखिए उस हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, ईस्ट वेस्ट ऐसे करके सीधा उल्टा। तो कुछ लोग किस तरह से उसको ले रहे हैं, कुछ लोग किस तरह से उसको ले रहे हैं। अब मैं एक बहुत छोटा सा उदाहरण देता हूँ। मैंने कवाली की थी, एक हमारा सीरियल था आ, मैं कुछ भी कर सकती हूँ, वो इंटरनेशनल शो था, बहत्तर मुल्कों में वो दिखाया जाता था ट्रांसलेट होके। उसकी जो प्रोड्यूसर थी बिल गेट्स की वाइफ की जो संस्था है ना वो, तो उसमें कवाली थी हमें सुख चैन मिला शौचालय बनाने से। उस पर किसी ने ये लिख दिया, गलत नहीं लिखा था, कि साहब ने ये ब्रह्मास्त्र कहाँ छुपा रखा था। साहब मतलब हमारे प्रधानमंत्री जी, तो किसी ने लिख दिया कि वहाँ पे कहाँ छुपा रखा, तो इसमें क्या गलत है भाई? एक मैसेज दे रहा हूँ मैं, हमें सुख चैन मिला शौचालय बना से, उस पर इतना बवाल हुआ कि मुझे, क्योंकि जहाँ का मैं हूँ वहाँ पे ज़्यादा जोर दूसरी पार्टी का है, तो मुझे वहाँ जाके माफ़ी मांगनी पड़ी हाथ जोड़ के कि भाई मैं मैंने कुछ नहीं किया, ये तो एक ऐसे ही मैंने सीरियल किया था उसका हिस्सा है। तो ये सब होता है। तो
क्या ये अंदर से आपको दुखी नहीं करता कि यार ये सारी चीज़ें गलत है?
नहीं दुखी करता है भाई। मेरे मैं मैं शॉर्ट फिल्म लिखता हूँ, फिल्में भी लिखता हूँ, मैंने बहुत सारी शॉर्ट फिल्म ऐसी लिखी हैं, लेकिन यही सोच के रह जाता हूँ कि अगर ये डाल दिया तो बवाल होगा। है बहुत अच्छे मैसेज, लेकिन कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाएगी।
मैसेज किस तरीके के सर आप?
देखिए जैसे मैंने अभी एक कहानी लिखी कि बहुत छोटी सी कहानी है। देखिए मैंने अपने आप सोचा कि एक दिन मैं गाड़ी में जा रहा था, एक ऑटो में एक लेडी बैठी थी, उन्होंने एक लड़की भीख मांगने गई, उसको डांट दिया। इतनी सी कहानी थी। मैंने उसको पिरोया, मैंने इस तरह से पिरोया कि मैंने इसको शूट भी कर लिया है कि वो लड़की लड़की आई, भीख मांगा, इतना देखा मैंने, मैंने क्या करा, वो लड़की आई, उन मोहतरमा ने एकदम परफ्यूम निकाला और उसके ऊपर छिड़क दिया लड़की के ऊपर ऑटो में। ऑटो जैसे छिड़का, ऑटो वाले को बहुत छींक आई ज़ोर से। उन्होंने कहा अरे मैडम क्या कर दिया ये, उनको आदत नहीं होती ना उस लड़की को भी बेचारी को, अरे मैडम इससे थोड़ी पेट भरेगा हमें, हमें खाना दो ना, हमें भूख लगी, हमें पैसे दो। तो ये हुआ। अगला कट्टू देखते हैं कि अपनी बड़ी सी सोसाइटी में अपने डोगी को टहला रही, गलत नहीं है, पालिए आप, किसने मना किया, पालना चाहिए।
पाले और उनके एक हाथ में एक थैली है और उसमें एक अखबार है। डॉगी ने पोटी करी और वहाँ से उसको उठा के उस थैली में रख लिया। तो उस लड़की में क्या प्रॉब्लम हो रही थी भैया तुम्हें? इतनी बदबू आ रही थी, इसमें से बदबू नहीं आ रही है। तो ये चीज़ है, इस चीज़ से मुझे तकलीफ होती है। मैं ये ये सीख देना चाहता हूँ अपनी शॉर्ट फिल्मों के या रील के माध्यम से।
Congratulations sir once again for the show और जो भी आपकी विचारधारणा है आप ऐसे ही uh, हम तक पहुंचाते रहें और हम उसे पसंद ज़रूर करेंगे।
बहुत शुक्रिया। जी जी जी।
कुछ लोग हैं जो उसे पसंद नहीं करते, जैसा कि आपने कहा, कुछ लोगों का काम है ट्रोलिंग करना, कुछ लोगों का काम है पसंद करना, कलाकारी को पसंद करना, right?
जी जी, वो तो है। <laughs> पसंद है। जी जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
Thank you very much for talking to us.
देखिए हमारा शो आज से शुरू है, चौदह तारीख है, आज दस बजे से आएगा दंगल चैनल पर। तो प्लीज़ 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 हमें प्यार दीजिए, हमारा शो देखिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।